हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसा रहा आपका पेपर? मिली जुली प्रतिक्रिया, बिल्कुल आप यूट्यूब पर प्रतिक्रिया अपनी बताएं बताओगे। पिछला जो पेपर था उसके लिए आप ये कर रहे थे थोड़ा कठिन है, तो थोड़ा सा कठिन इसलिए बनाया था, और बनाने का यूँ रहता है कि आपके जब नंबर कम आए तो और दुगुनी शक्ति से, दुगुने पावर से आप और तैयारी करो, क्योंकि आपके बहुत सारे नंबर आ जाएंगे तो आप और कॉन्फिडेंट हो जाओगे। फिर ये परीक्षा जो अधीनस्थ बोर्ड की है, आप पीछे के पेपर्स देखिए आप, तो लेवल उनका बड़ा अच्छा रहता है। PHYSICS और पॉलिटी दोनों में बहुत बढ़िया लेवल आ रहा है। तो कहीं कल एग्जाम में आपको फिर अचानक ऐसे प्रश्न मिले और आप फिर ये उलाहना देते फिर कि कुछ भी नहीं करवाया, तो उसके लिए क्योंकि सिंपली जो क्वेश्चन है, क्योंकि आप सारे के सारे बीएससी हो, तो सिंपल जो क्वेश्चन है बिल्कुल कर सकते हो आप। बायो के जो बच्चे हैं वो न्यूमेरिकल से वैसे ही डरते हैं, तो न्यूमेरिकल्स आने भी हैं, इसलिए न्यूमेरिकल्स दे करके ये कोशिश की जाती है कि आप हल्की सी उनके लिए भी प्रैक्टिस करें। तो ये जो पेपर हुआ है इसके बारे में आप अपनी प्रतिक्रिया जरूर देंगे, और मैं करवाता हूँ, SOLUTION करते हैं स्टार्ट। आइए पहला क्वेश्चन जो है अपना, बल का परिमाण मात्रक किस नियम के द्वारा ज्ञात किए जाते हैं? तो देखो प्रथम नियम जो है वो बल की गुणात्मक व्याख्या करता है, इसमें संख्यात्मक या रिजल्ट या परिमाण इसमें नहीं होता। तो ये पहला प्रथम नियम जो है वो इससे क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। फिर दूसरे की बात करें, गति का द्वितीय नियम, दूसरा जो नियम है वो परिमाण की व्याख्या करता है, और जहां परिमाण की हम बात करें, परिमाण इससे निकलता है, F बराबर एम ए से ज्ञात होता है, और इसी से हम मात्रक भी ज्ञात करते हैं और इसी से संख्यात्मक मान भी ज्ञात करते हैं। तो बल का परिमाण मात्रक किस नियम के द्वारा होते हैं, गति के दूसरे नियम के द्वारा हम ज्ञात करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक पाउंड भार किसके तुल्य है? एक न्यूटन हम पढ़ते हैं, तो ये थोड़ा सा देखने के हिसाब से जैसी हो कि ये प्रश्न कैसा है, तो एक न्यूटन बराबर दस की घात पांच डाइन आप लिखते हो, या एक डाइन बराबर दस की घात माइनस पांच न्यूटन लिखते हो। उससे अलग हटकर के जो क्वेश्चन है उसमें आप देखिए ये वाला जो प्रश्न है, एक पाउंड भार, एक पाउंड भार, इससे पहले मैं आपको बता दूं एक किलोग्राम भार जैसे होता है, एक किलोग्राम भार की हम बात करें तो एक किलोग्राम भार में क्या लिखेंगे, वन केजी करेंगे, और ये भार जो है इसकी जगह जी है नौ पॉइंट आठ मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर लिखते हैं। और ये जो मान आपके पास में बनेगा ये बनता है नौ पॉइंट आठ किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर बनता है, और इसको क्या कहते हैं, नौ पॉइंट आठ न्यूटन के रूप में कहते हैं। तो बिल्कुल सेम ऐसे का ऐसा ये क्वेश्चन होगा। एक पाउंड बिल्कुल आप लिख जाइए, एक पाउंड लिख दो, गुणा भार की जगह हम करेंगे नौ पॉइंट आठ मीटर पर सेकंड स्क्वायर करेंगे, ये हो जाएगा एक पाउंड इंटू ये नौ पॉइंट आठ। अब देखो ये मीटर है और ये पाउंड है, जबकि हमें क्योंकि एक पाउंड भार को किस में लेकर के आना है, पाउंडल में, किसमें लेकर के आएंगे? पाउंडल में। ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये किलोग्राम के लिए होता है, या ये जैसे ग्राम के साथ में अपन लेकर के चलते हैं। तो यहाँ एक मीटर, मीटर की हम बात करें तो एक मीटर में कितने फुट होते हैं? 3.28 फुट होते हैं। और बट्टे में क्या आ जाएगा? ये सेकंड स्क्वायर आ जाएगा। अब आप इसको जब गुणा करेंगे तो इसको गुणा करने पर ये वैल्यू प्राप्त होती है बत्तीस पॉइंट एक चार चार पाउंड इंटू फुट और प्रति सेकंड स्क्वायर। और यही जो मान है इसी को हम क्या कहते हैं? पाउंडल कहते हैं। जैसे किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर को न्यूटन बोलते हैं, वैसे ही पाउंड इंटू फुट प्रति सेकंड स्क्वायर को क्या कहते हैं? पाउंडल कहते हैं। तो ये 32 पाउंडल इसका आंसर बनेगा सेकंड का। जबकि ध्यान रखना, एक किलोग्राम भार पूछा जाता है तो 9.8 न्यूटन आएगा, एक ग्राम भार पूछा जाता है तो 980 है ना, या 981 पॉइंट नहीं आएगा उसमें, 980 या 981 डाइन के रूप में ये वैल्यू प्राप्त होती है। एक विद्युत परिपथ में 4 ओम, 3 ओम, 2 ओम के तीन प्रतिरोध समांतर क्रम में 6 वोल्ट की बैटरी के साथ में संयोजित हैं। किस तरह से संयोजित हैं? जो संयोजित संयोजन जो है वो इस तरह से है, तीन प्रतिरोध हैं, 1 2 ये 3, और तीनों की जो वैल्यू दे रखी है वो 4 ओम दे रखी है, 3 ओम दे रखी है और 2 ओम दे रखी है। और ये इनका संयोजन बैटरी के साथ में है और बैटरी 10 वोल्ट की है। पूछा गया है 4 ओम के प्रतिरोध से धारा का मान क्या होगा, तो 4 ओम प्रतिरोध से धारा की बात कर रहे हैं, यहां इसकी बात हम कर रहे हैं। तो धारा के लिए I बराबर हम क्या करते हैं, V अपॉन आर करते हैं। और बिल्कुल ध्यान में रखिएगा, न तो लंबा क्वेश्चन है, थोड़ी सी तकनीकी जिसको अपन कहते हैं एक आइडिया जो होता है, एक विचार जो होता है, एक सिद्धांत जो होता है वो उसमें लागू होता है। क्योंकि समांतर क्रम में, पैरेलल क्रम में, पैरेलल आपका ये जो सीरीज जो होगी, पैरेलल कॉम्बिनेशन जो होगा, उसमें क्या होगा, सभी प्रतिरोध जो होते हैं उसके ऊपर विभव का मान सम्मान होता है। तो विभव इसके ऊपर कितना होगा, 10 आएगा, ये 10 लिख दिया आपने। अब इनका आपको ऐसा नहीं कि आप इनका समांतर क्रम में तुल्य प्रतिरोध निकालो। यहां समांतर क्रम संयोजन में जब भी एक प्रतिरोध पर धारा पूछी जाती है, एक प्रतिरोध पर जब विभव का मान पूछा जाता है, तो तुल्य प्रतिरोध निकालने की आवश्यकता नहीं है। तो आप डायरेक्ट I बराबर V upon R, I किसके लिए, आई फोर के लिए, 4 ओम के लिए, V का मान 10 कर दो और R की जगह कितना कर दो, और इसको जब हम हल करते हैं तो ये कितना आ जाता है, 2.5 एम्पियर के रूप में ये वैल्यू प्राप्त होती है। कितना आएगा इसका मान, 2 पॉइंट, क्योंकि 10 कितना वोल्ट की बैटरी है, कितने वोल्ट की बैटरी है, 6 वोल्ट की बैटरी है। तो यहां हम कितना करेंगे, 6 करेंगे और 6 में 4 का भाग देते हैं तो ये मान आता है 1.5 एम्पियर। तो इस तरह से ये आंसर हो जाता है अपना 1.5 एम्पियर। जो टेक्निकल चीज है वो यही है कि समांतर क्रम संयोजन में जब भी दिया हुआ हो तो आपको क्या करना है, बैटरी की वोल्टता में उसी प्रतिरोध का भाग देना है और आपको सीधा सीधा क्वेश्चन मिल जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। 20 सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या वाले अवतल दर्पण, क्या चीज है, अवतल दर्पण है, अवतल दर्पण आ गया होगा। अवतल दर्पण का बिल्कुल ध्यान में ये लेंस हो जाता है, इसमें से एक जो अपन ये वाली चीज को हटा दें तो ऐसी अवस्था में ये क्या बन जाएगा, ये आपका दर्पण बन जाता है। ये जैसे दर्पण है, ये F हो गया, F की वैल्यू दे रखी है, कितनी दे रखी है, 20 दे रखी है। कितनी दे रखी है, अवतल दर्पण के लिए 20 सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या है तो फोकस का मान है 10 सेंटीमीटर है, ये फोकस हो गया। अब यहां क्या दे रखा है प्रश्न में देखना है अपने को, 20 सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या वाले अवतल दर्पण से वस्तु को किस स्थिति में रखें, वस्तु को कहां रखें। यदि यहां रखेंगे तो प्रतिबिंब नीचे की साइड में बनेगा और उसकी आवर्धन क्षमता जो होती है वो नेगेटिव होती है। तो यहां प्रतिबिंब की आवर्धन क्षमता कैसी है, धनात्मक। कैसी है, धनात्मक के रूप में होती है। तो धनात्मक के रूप में कब होगी, धनात्मक के रूप में तभी होगी जब आप इस F और इस दर्पण के मध्य किसी वस्तु को रखोगे तो ऐसी कंडीशन में बनने वाला प्रतिबिंब जो होगा वो दर्पण के पीछे की ओर बनेगा। थोड़ी सी प्रश्न में जो मिस्टेक हुई वो ये थी कि धनात्मक इकाई एक से अधिक, यहां ये शब्द था एक से अधिक, तब बहुत आसानी हो जाती है आपके कि एक से अधिक उसी अवस्था में होगा। कब, देखो माइनस पंद्रह का मतलब आप दस से इधर रखो तो प्रतिबिंब नीचे बनेगा, आप माइनस दस पर रखोगे, बिल्कुल यहां रखोगे तो प्रतिबिंब अनंत अनंत पर बनेगा, आप माइनस बीस पर रखोगे तो प्रतिबिंब भी बीस पर ही बनेगा। तो न तो ये संभव है धनात्मक में, न ये संभव है धनात्मक में, न ये संभव है धनात्मक में, क्योंकि ये प्रश्न जो था वो गणितीय रूप में भी निकलता है और अपन जिसको कहते हैं कि एक आइडिया जो होता है, एक सिद्धांत थ्योरी जो होती है, उसके ऊपर भी ये निकलता है और उसके आधार पर ये क्वेश्चन कितना हो जाएगा, माइनस पांच सेमी हो जाएगा। ठीक है ना, ये एक से अधिक वाली कंडीशन में आवर्धन क्षमता एक से अधिक तभी होगी धनात्मक जब प्रतिबिंब इस तरफ बने, और प्रतिबिंब दर्पण के पीछे तभी बनेगा जब हम वस्तु को कहां रखेंगे, एफ और दर्पण के बीच में रखेंगे, और एफ और दर्पण के बीच में जब वस्तु को रखेंगे तो प्रतिबिंब कहां बनेगा, दर्पण के पीछे बनेगा, जिसकी आवर्धन क्षमता एक से अधिक होगी, और उसके लिए कौन सा आंसर हो जाएगा, माइनस पांच सेंटीमीटर वाला आंसर हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, जब प्रकाश विरल से सघन माध्यम में प्रवेश करता है तो अपवर्तित प्रकाश किरण के लिए विचलन कोण का मान होगा। अपवर्तन कोण हम देखते हैं, यहां विचलन कोण पूछा गया है। ये माध्यम जो है वो सघन मान लेते हैं। एक प्रकाश किरण आ रही है और इस तरह से जानी चाहिए, एक प्रकाश किरण इस तरह से आ रही है, ये विरल हो गया, विरल, और ये सघन है जैसे, तो इसमें प्रकाश किरण जो होगी वो आगे इस तरह से बढ़ती जाएगी। ये इसका अभिलंब है। बनने वाला कोण यहां कितना है, आई, आपतन कोण, जबकि प्रकाश किरण विचलित होकर के अभिलंब की ओर झुकेगी। किस ओर झुकेगी? अभिलंब की ओर झुकती है, अभिलंब की ओर झुक जाएगी, इस तरफ से जाएगी। तो ये कोण आई होता है, ये कोण आर होता है। अब हमें ढूंढना है कि विचलन कोण कौन सा है, किसको कहते हैं विचलन कोण। प्रकाश किरण इस तरह से जानी चाहिए थी, तब विचलन उसका शून्य होता, लेकिन प्रकाश किरण यहां से अभिलंब की ओर मूव हो गई। ये वाला जो कोण होता है उसको हम विचलन कोण कहते हैं। इसको क्या कहेंगे? इसको विचलन कोण कहते हैं। तो यहां इस विचलन कोण का मान देखिए यहां किसके है, ये दोनों कोण हैं, इसको हम कहते हैं डेल प्लस आर बराबर, ये किसके बराबर हुआ, ये आई के बराबर हुआ। यानी इन दोनों का जो मान है, हमें किसका मान निकालना है, विचलन कोण का मान निकालना है। डेल बराबर आई माइनस क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा। तो कौन सा आ जाएगा इसमें, सेकंड वाला ऑप्शन आ जाएगा। यदि इसका उलट हो, यदि इसका उल्टा हो, ऊपर सघन और नीचे विरल हो, तो प्रकाश किरण अभिलंब से दूर हटेगी, और दूर हटेगी उस समय यही मान क्या हो जाएगा, आई प्लस आर के रूप में आ जाएगा। चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यदि एक स्थान पर ध्वनि तरंग का वेग 300 हर्ट्ज है, एक यदि एक स्थान पर ध्वनि तरंग का वेग 300 हर्ट्ज आवृत्ति पर v है, कितना दे रखा है, v दे रखा है, v वेग दे रखा है। दूसरी तरंग का 150 हर्ट्ज आवृत्ति पर उसी स्थान पर वेग क्या होगा? तो झट से दिमाग में अपने आएगा कि v equals to n lambda upon formula प्रतिस्थापित कर दें। तो ध्यान रखिएगा, क्योंकि ध्वनि का वेग किस किस चीज पर निर्भर करता है। यहां न्यूमेरिकल दिख रहा है आपको, लेकिन न्यूमेरिकल में फिर वही थ्योरी आ रही है, क्योंकि ध्वनि का वेग आवृत्ति पर डिपेंड नहीं होता। ध्वनि चाहे कोई सी हो, अवश्रव्य ध्वनि हो, पराश्रव्य ध्वनि हो, चाहे सर्वे हो, तीनों के लिए साउंड की वेलोसिटी क्या होती है, सिमिलर होती है। कई बार पूछ लिया जाता है कि ध्वनि का सर्वाधिक वेग निम्न में से किसका होगा, अवश्रव्य देगा, पराश्रव्य देगा, सर्वे देगा, उपयुक्त सभी का सम्मान होता है, तो सबका सम्मान होता है। ध्वनि का वेग आवृत्ति पर डिपेंड नहीं होता। तो यहाँ आवृत्ति पहले कितनी है, 300, वेग कितना है v, दोबारा आवृत्ति कितनी है 150, तो वेग क्या होगा, वेग में नो चेंज, वेग यथावत रहेगा, v का v रहेगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान में रखिएगा इसको। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
ताप और ऊष्मा से। दो थर्मामीटरों X तथा Y पर अंकित हिमांक क्रमशः 15 डिग्री और 25 डिग्री है तथा क्वथनांक क्रमशः 75 डिग्री और 125 डिग्री है। जब किसी वस्तु का ताप थर्मामीटर X पर 60 डिग्री है तो इसी वस्तु का ताप थर्मामीटर Y पर क्या होगा? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। देखिए ये प्रश्न, क्योंकि ताप के अपन प्रश्न देखते हैं डिग्री सेल्सियस में होगा, फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट करो तो सबको आता है। ये सिक्स सेवन्थ क्लास के प्रश्न होते हैं। थोड़े से अपन लेवल पर आएंगे तो एक तो तापांतर या वर्दी वाला प्रश्न होता है या फिर एक इस टाइप का क्वेश्चन होता है। तो देखो फॉर्मूला क्या है इसमें, फॉर्मूला जैसे दो थर्मामीटर हैं, एक एक्स है और एक दूसरा वाई है, इनके ताप को मैं ले लेता हूं, जैसे कि T1 temperature जो है वो एक्स का है और T2 temperature जो है वो वाई का है। तो एक्स जैसे अपन कई बार लिखते हैं C माइनस जीरो बट्टा सौ बराबर F माइनस बत्तीस बट्टा एक सौ अस्सी। तो चलो देखो फॉर्मूले का निर्माण करते हैं हम। ये क्या है, C तापमापी का तापमान, और तापमापी का तापमान जो है यहां मैं ले रहा हूं x, तो ये हो गया x माइनस ये जीरो क्या है, ये निम्नतम ताप होता है, ये न्यूनतम ताप होता है, निम्नतम ताप बट्टा फिर ये सौ जो है वो डिफरेंस होता है थर्मामीटर के उच्चतम और निम्नतम के बीच में। तो यूं कह सकते हैं उच्चतम उच्चतम ताप माइनस निम्नतम ताप, उच्चतम ताप माइनस निम्नतम ताप बराबर, यहां फिर हम लिखते हैं F, तो ये भी क्या हो जाएगा, F की जगह हम क्या लिखेंगे Y माइनस बत्तीस का मतलब क्या हो गया, न्यूनतम या निम्नतम ताप हो गया उस तापमापी का न्यून ताप, और नीचे 180 जो है वो उसका डिफरेंस हो गया, तो यहां लिखेंगे उच्च उच्च ताप माइनस निम्न ताप। अब इसमें आप वैल्यू रखते जाओ। देखो सबसे पहले क्या दे रखा है, हिमांक, तो हिमांक का मतलब ये न्यूनतम ताप हो गया 15 और कितना है 25, तो यहां हम लिखेंगे x माइनस पंद्रह और दूसरे में कर देंगे y माइनस पच्चीस। दे रखा है क्वथनांक, ये उच्चतम ताप है पचहत्तर और 125, तो उच्चतम उच्चतम कितना है पचहत्तर है, न्यूनतम कितना है पंद्रह है, इधर कितना है उच्चतम कितना है 125 है, न्यूनतम कितना है 25 है, न्यूनतम 25 हो गया। अब कर लो, सरल कर लो इसे, क्योंकि नीचे एक चीज और दे रखी है, जब किसी वस्तु का ताप थर्मामीटर X पर 60 डिग्री हो तो यहां इस X की जगह हम क्या लिखेंगे 60 माइनस पंद्रह बट्टे पचहत्तर में से पंद्रह गए कितने बच गए 60, और ये कर दो y माइनस पच्चीस बट्टा नीचे कितना हो जाएगा ये 100 हो जाएगा। यहां 60 में से पंद्रह जाते हैं कितने रहते हैं 45 रहते हैं, तो ये हम यूं लिख सकते हैं 45 बट्टा साठ बराबर y माइनस पच्चीस बट्टे में क्या कर देंगे 100, कैंसिल कर दो।
कैंसिल जब करेंगे किस रूप में, तो आप देखो शून्य से शून्य को काट दो, यहां छह से भी काट रहे हैं जैसे पैंतालीस से है, इसको काटें तो ये दो आ जाएगा, तीन आ जाएगा, और ये कितना आ जाएगा, पांच आ जाएगा, और ये हो गया पंद्रह, पंद्रह को पांच से गुणा कर दो पिछहत्तर आ गया, पिछहत्तर बराबर y माइनस पच्चीस, और पच्चीस को इधर ले आओ तो प्लस का हो जाएगा, y बराबर कितना आ जाएगा, सौ आ जाएगा। तो देखो कौन सी चीज इसमें खास वाली है। आप जब भी क्वेश्चन इस टाइप का मिले तो आप ये लिखो, तापमापी का पाठ्यांक माइनस न्यूनतम पाठ्यांक है, तापमापी का पाठ्यांक माइनस न्यूनतम पाठ्यांक, और ये इसके ऊपर भागों की संख्या होती है जो उच्चतम और न्यूनतम का डिफरेंस होता है, उच्चतम माइनस न्यूनतम। दो तापमापी दे रखी है, दोनों के फॉर्मूले अपन ने लिख लिए। हिमांक का मतलब क्या हो गया, हिमांक का मतलब न्यूनतम ताप हो गया, तो एक का पंद्रह लिख दिया, एक का पच्चीस लिख दिया। फिर दूसरा दे रखा है उच्चतम, उच्चतम कौन सा होता है, क्वथनांक ताप होता है, और उसमें हिमांक को घटा दें तो वो दोनों का क्या आ जाएगा, डिफरेंस। और जब यहां तक पहुंच जाओगे तो फिर PHYSICS नहीं बचती, फिर क्या बचती है, मैथ्स बचेगी, गणित बचेगी। तो आप इसको इस रूप में हल करना, आंसर कितना आएगा आपका, सौ प्राप्त होगा। ये गति से संबंधित एक क्वेश्चन। चलो देखो, एक पिंड को 200 मीटर की ऊंचाई से स्वतंत्रता पूर्वक छोड़ते हैं। कहां से छोड़ते हैं, 200 मीटर की ऊंचाई से छोड़ा जाता है, 200 मीटर्स। यहां से इस पिंड को गिराते हैं, उसी क्षण एक अन्य पिंड को पृथ्वी से, यहां से एक पिंड को उछाला जाता है ऊपर की तरफ, किस वेग से, 50 मीटर प्रति सेकंड से उछालते हैं। जबकि ऊपर से स्वतंत्रता पूर्वक छोड़ेंगे तो u बराबर कितना होता है, जीरो होता है। तब दोनों पिंड किस ऊंचाई पर मिलेंगे, हमें ये वाली ऊंचाई ज्ञात करनी है, ये वाला h ज्ञात करना है, या ये ऊपर वाला निकाल लो, 200 में से लेस कर दो उसको। जब भी किसी पिंड को ऊपर से छोड़ते हैं ना, एक नीचे से उछालते हैं, उसके लिए मैंने एक फॉर्मूला बताया था, कौन सा, झोंपड़ी वाला, h बराबर ut हट। इसको जब SOLUTION करते हैं अपन तो ये इसमें निकल करके आता है h बराबर ut। h की जगह कितना लिखो, 200 लिख दो, u कितना है, u 50 दे रखा है, 50 दे रखा है u, और इंटू t कितना है, t हमें ज्ञात करना है। तो ये t बराबर कितना आ गया, t बराबर 4 सेकंड आ गया। कितना आ गया, 4 सेकंड। ऊपर से जो पिन चलेगा वो 4 सेकंड की दूरी, 4 सेकंड में कितनी दूरी तय करता है वो आ जाएगा। नीचे से जिस पिंड को उछालेंगे वो भी 4 सेकंड की, 4 सेकंड तक चलेगा। 4 सेकंड बाद में दोनों मिल जाएंगे। तो जब भी किसी पिंड को स्वतंत्रता पूर्वक छोड़ते हैं तो वो 4 सेकंड में 80 मीटर चलता है, या नीचे से जिसको उछालते हैं तो 4 सेकंड में 120 मीटर दूरी तय करता है। और उसके लिए भी अपन फॉर्मूला देखें तो आप ऊपर वाले के लिए ले लो या नीचे वाले के लिए, चलो नीचे वाले से लेता हूं मैं।
तो एच एस बराबर U T minus half G T square, क्योंकि नीचे से ऊपर उछाल रहे हो तो इसको मैं एच यहां कर देता हूं और ये नेगेटिव आ गया। देखो एच, एच हमें निकालना है, यू कितना, प्रारंभिक वेग 50 दे रखा है, ये 50 आ गया, टी कितना है 4 सेकंड है, माइनस एक बट्टा दो, जी का मान कितना ले लो 10 ले लो, और टी की जगह कितना कर दो 4 का स्क्वायर कर दो, ये हो गया 200 माइनस, इसको काट दो 5, ये हो गया 5 गुणा 16 और ये आ गया 200 माइनस 80 बराबर कितना आ जाएगा 120। तो कितनी ऊंचाई होगी, वो 120 मीटर की ऊंचाई होगी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। ये सेवंथ क्लास की साइंस से ये क्वेश्चन है। यदि ये आपका गलत हुआ है तो बार बार आपको कहते हैं कि किताबों को देखो। जस्ट इससे पीछे वाला प्रश्न जो था वो नाइन्थ की बुक से था, 120 मीटर वाला, आप ढूंढ लेना, उसमें मिल जाएगा आपको। सुमेलित कीजिए, मैरीगो झूले की गति कैसी होती है, दौड़ते समय हाथों की गति कैसी होती है, सीसा झूला आ रहा है एक सीसा, सीसा झूला, सीसा झूले की गति कैसी होती है, पृथ्वी की अपने अक्ष पर गति कैसी होती है, बिल्कुल पृथ्वी की अपने अक्ष पर जो गति होती है वो घूर्णन गति होती है। कैसी होगी, वो घूर्णन गति होती है, वर्तुल गति होगी। कैसी गति होगी, घूर्णन गति होती है, घूर्णन गति के रूप में जानते हैं। मैरीगो झूले की गति राउंड, वर्ताकार, गोल जो घूमता है, तो इसकी कैसी गति होती है, वर्तुल गति होती है, इसकी वर्तुल गति होती है। ऐसे गोल घूमने वाला जो होता है उसको मैरीगो झूला कहते हैं। और दौड़ते समय हाथों की गति, दौड़ते हैं अपन इस तरह से, तो बिल्कुल ये दौड़नी गति होती है। एक निश्चित समय पश्चात हाथ क्या होते हैं, आगे पीछे चलते हैं और उसी निश्चित पथ के ऊपर गति करते हैं। तो दौड़ते समय हाथों की गति या मार्च पास्ट करते समय किसी फौजी या सैनिक या किसी सिपाही की जो हाथों की गति होती है वो कैसी होती है, वो वाली गति दोलनी गति होती है, दोलन गति होती है। यहां शब्द हाथों की गति पूछा गया है। सीसा झूला, सी, सी मीन्स समुद्र होता है, सीसा समुद्र में नाव, आपने देखा होगा किसी मेले में एक नाव का झूला बना हुआ होता है बड़ा सा, है ना, और जिसमें जब भी किसी मेले में घुसो और आप आवाज सुनता हो चिल्लाने की, डर लगने वाली, तो वो सीसा झूला ही होता है, वो जो खूब ऊपर तक जाता है ऐसे नाव के आकार का देखा होगा। अब आप समझ गए होंगे उसकी गति कैसी होती है। उसकी गति भी कैसी होती है, दौड़नी गति होती है। कैसी गति होती है, दौड़नी गति होती है। तो इस तरह से ये नवा जो प्रश्न था सेवंथ की साइंस से था। यदि आपका गलत हुआ है, क्योंकि गलत यूं नहीं होगा, कई बार दो मिक्स हो जाते हैं तो मैच कर जाते हो ऐसे प्रश्न को, लेकिन यदि सीसा नहीं आ रहा तो आप बड़ी मिस्टेक कर रहे हो, आपको बता दूंगा। चलो नेक्स्ट प्रश्न एक और रह गया आपने।
निम्न में से सत्य कथन है, तो कौन सा सत्य कथन था इसमें? सूर्य के बाद पृथ्वी की सबसे नजदीक तारा कौन सी कौन सा है? प्रोक्सिमा सेंचुरी है। तो इसमें ये कौन सा कथन था? सत्य कथन था। तो इसमें आप देखो प्रश्नों को कि किस तरह के क्वेश्चन थे। न्यूमेरिकल्स भी थे, लेकिन न्यूमेरिकल्स बहुत आसान। एक तो होता है ज्ञानात्मक उद्देश्य, एक होता है अवबोध। इसमें मैंने जो न्यूमेरिकल डाले थे अब वो अवबोध आधारित थे। एक दो प्रश्न था वो स्किल का था, जैसे 120 मीटर से ऊपर ऊपर से छोड़ते हैं, वो स्किल वाला 200 मीटर की ऊंचाई से गिराते हैं, वो कौशल का प्रश्न था। तो इसमें बिल्कुल एक एक प्रश्न को अच्छे से देखिए। और दो वीडियो मैं जल्द आपके लिए अपने पीछे जो टेस्ट हुए हैं उनके SOLUTION के साथ मैं आपके लिए लेकर के आ रहा हूँ। तो कल या परसों तक मिल जाएंगे आपको। Thank you.